हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही यम्मी पार्ले जी कटोरी cake, जो कि बहुत ही कम सामान, बहुत ही कम मेहनत में फटाफट बन जाती है। तो फिर चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 2 पैकेट parle g biscuit लिया है फ्रेंड्स। ये 5 रुपीज़ वाला पैकेट है। उसके बाद हम लेंगे ग्राइंडर जार और सबसे पहले हम बिस्किट को रफली तोड़ के जार में डाल देते हैं। हमें इसे पीस के बारीक पाउडर बना लेना है। तो सभी बिस्किट को मैं डाल देती हूँ। और अगर आपको पार्ले जी की जगह पे कोई दूसरा बिस्किट पसंद है तो आप वो भी ले सकते हो, लेकिन टेस्ट बस थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। यहाँ पे मैंने सभी बिस्किट को डाल दिया। उसके बाद हम इसमें 2 बड़ा चम्मच चीनी डाल देंगे। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप चीनी 3 से 4 चम्मच डाल सकते हैं। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने मिक्सर में पीस के अच्छे से इसे बारीक पाउडर बना लिया है। उसके बाद मैं इसे एक बोल में निकाल लेती हूँ और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होना चाहिए। अगर आपको लम्स लग रहा है तो आप इसे छान भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने दूध लिया है फ्रेंड्स। दूध सिंपल रूम टेम्परेचर का लेना है, ज़्यादा गर्म या फिर ठंडा नहीं लेना। उसके बाद थोड़ा थोड़ा दूध को हम डालेंगे और cake का बैटर बना लेंगे। एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, वरना ये बैटर ज़्यादा पतला हो जाएगा। तो बैटर को ज़्यादा पतला नहीं बनाना या फिर ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है बहुत ज़्यादा। हम थोड़ा थोड़ा डालते हुए एक ही डायरेक्शन में इसे मिक्स करते जाएंगे। एक ही डायरेक्शन में इसे मिक्स करना है और कट एंड फोल्ड मेथड से मैं यहाँ पे वीडियो में थोड़ा फास्ट फास्ट दिखा रही हूँ। यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और देखिए फ्रेंड्स, बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल देंगे। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है आप इसमें डाल दें, या फिर आप टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं। उसके बाद अब हम प्रेशर कुकर को प्रीहीट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस पे रख दिया प्रेशर कुकर को। उसके बाद इसमें नमक डाल देंगे और नमक डाल के हमें अच्छे से फैला लेना है। नमक डालने से ये ओवन का काम करता है। और आप इस नमक को दोबारा भी यूज कर सकते हो फ्रेंड, जब भी आपको cake बनाना हो। उसके बाद अब हम इसमें बीच में स्टैंड रख देंगे। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप प्लेट को उल्टा करके रख सकते हैं। उसके बाद अब हम लीड को लगा देंगे प्रेशर कुकर के ढक्कन को। और यहाँ पे मैंने सीटी को निकाल दिया है फ्रेंड्स, तो सीटी को निकालना बिल्कुल भी ना भूलें। अब हम लो फ्लेम पे इसे 5 मिनट के लिए प्रीहीट कर लेते हैं। उसके बाद चलिए अब हम नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे 2 छोटे साइज़ का कटोरी लिया है फ्रेंड्स। उसके बाद अब हम इसमें कुकिंग ऑयल लगा के अच्छे से कटोरी को ग्रीस कर लेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल लगा के और लेके और उसे अच्छे से ग्रीस कर लें, सभी तरफ बढ़िया से करना है। और यहाँ पे मैंने दोनों कटोरी को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया। उसके बाद अब हम बटर पेपर को कटोरी के साइज़ का कट कर लेंगे और दोनों में लगा देते हैं। या फिर आप maida से भी डस्टिंग कर सकते हैं अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो। या फिर आप एक वाइट पेज ले लें और दोनों साइड ऑयल से ग्रीस कर लें तो वो भी बटर पेपर बन जाएगा। और बटर पेपर के ऊपर भी हमें ऑयल लगा के ग्रीस कर लेना है। उसके बाद अब हम बैटर में 1 छोटा चम्मच baking powder डालेंगे और baking powder डालने के बाद इसे कट एंड फोल्ड मेथड से अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और मुझे बैटर थोड़ा सा ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा दूध डाल देती हूँ। और बेकिंग पाउडर डालने के बाद ज़्यादा देर नहीं करना है फ्रेंड्स, क्योंकि ये डालते के साथ अपना काम करना शुरू कर देता है, तो आप आगे काम जल्दी जल्दी हमें करना है। उसके बाद जल्दी से हम बैटर को कटोरी में फिल कर देते हैं। और पूरा भरना नहीं है कटोरी को, थोड़ा सा जगह हम खाली छोड़ देंगे क्योंकि cake बेक होने के बाद फूलती है, तो थोड़ा सा जगह हम खाली छोड़ देंगे। उसके बाद टैप कर लेते हैं ताकि एयर बबल्स निकल जाए। उसके बाद चलिए अब हम इसे प्रेशर कुकर में रख देते हैं बेक होने के लिए। तो यहाँ पे हमारा प्रेशर कुकर प्रीहीट हो गया है। अब हम दोनों कटोरी को रख देंगे, थोड़ा दूर दूर पे रखेंगे। उसके बाद अब हम प्रेशर कुकर के ढक्कन को लगा देंगे और लो फ्लेम पे, एकदम लो फ्लेम पे इसे 25 से 30 मिनट के लिए बेक करना है। आप 20 मिनट के बाद भी एक बार चेक कर सकते हैं। यहाँ पे 25 मिनट हो गया है फ्रेंड्स और cake अच्छे से बेक हो गया है क्योंकि ये साइड को छोड़ दिया है। जब साइड को छोड़ दे तो आप देख के जान सकते हैं कि cake हमारा बेक हो गया है। अब हम टूथपिक भी डाल के चेक कर लेते हैं तो टूथपिक क्लीन आ रहा है। अब मैं इसमें बीच में काजू डाल देती हूँ और अब हम इसे निकाल लेते हैं। निकाल के ठंडा कर लेंगे cake को, उसके बाद डिमोल्ड करेंगे। यहाँ पे मैंने cake को कम्प्लीटली ठंडा कर लिया है फ्रेंड्स और बहुत ही बढ़िया हमारी cake बनी है। अब हम इसे डिमोल्ड करते हैं तो नाइफ डाल के इसे साइड को अलग कर लेंगे। उसके बाद निकाल लेंगे और बटर पेपर को हटा देते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, cake में बहुत ही अच्छा जाली आया है, कितना बढ़िया जाली आई है cake पे और काफ़ी स्पॉन्जी भी है और बनाना भी बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। ये बच्चों को बहुत पसंद आएगी, तो आप भी इसे घर पे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.